Dear friends, this is Nishant Rastogi and you are watching CNRI. Dear friends, आज मैं आपको इस चैनल के बारे में बताना चाह रहा हूँ। इस चैनल की शुरुआत एक्चुअल में chemistry डाउट सॉल्विंग से शुरू हुई थी। स्टूडेंट को बहुत सारे डाउट आ रहे थे और बुक्स में उनको ऑथेंटिक डाउट करेक्शन नहीं मिल पा रहा था, ऑथेंटिक आंसर नहीं मिल पा रहा था और साथ ही साथ मिनिमम टाइम में मैक्सिमम स्टडी करनी थी। तो एक एक कॉन्सेप्ट लेके कि ऑथेंटिक नॉलेज देनी है और मिनिमम टाइम में मैक्सिमम स्टडी करानी है, इस कॉन्सेप्ट के साथ इस चैनल की शुरुआत हुई थी। बाद में स्टूडेंट की डिमांड आने लगी कि सर ये वीडियो वो वीडियो, तो फिर डिफरेंट डोमेन के और डिफरेंट सब्जेक्ट के कई सारे वीडियो को इसमें अपलोड किया गया, जो कि क्लास फिफ्थ से स्टार्ट हैं। आप इसको प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तमाम वीडियो हिंदी मीडियम के हों, चाहे वो english मीडियम के हों और आ, किसी भी लेवल के हों, लगभग सारे लेवल के वीडियो आपको इस चैनल पर मिल जाएंगे। अभी तक लगभग 1800 प्लस यानी 1800 प्लस वीडियो जो है वो इस चैनल पर अपलोड किए जा चुके हुए हैं, जो कि डिफरेंट डोमेन के हैं। आप एक बार प्लेलिस्ट सर्च करेंगे, I hope कि आपके काम के वीडियो यहाँ पर मिल जाएंगे। आपका प्यार लगातार मुझे मिल रहा है और ये आगे भी मिलते रहना चाहिए, क्योंकि ये मोटिवेशन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बट अभी के डेटा के हिसाब से, आज के डेटा के हिसाब से अगर मैं देखूं तो लगभग 75% व्यूअर्स जो हैं वो इस चैनल के नॉन सब्सक्राइबर हैं, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है। केवल 25% व्यूअर्स ने ही सब्सक्राइब किया हुआ है इस चैनल को। तो भाई सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है और अगर आपका कोई भी कमेंट्स है, कोई सजेशन है, तो वो मेरे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो प्लीज़ इसको करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए, लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए, कमेंट्स करते रहिए। आप भी मोटिवेटेड रहिए और मुझे भी मोटिवेटेड करते रहिए। बस यही आशा के साथ वीडियो शुरू करते हैं।
फ्रेंड्स, आज हमारे बीच में बहुत ही हर्ष का विषय है, क्योंकि जिस दिन की का इंतज़ार हम लोग बहुत दिनों से कर रहे थे वो दिन आ गया है। और आज जो है वो list of candidate to receive joining letter issue कर दी गई है। हालांकि यहाँ पर क-, कुछ कम कैंडिडेट को जो है वो बुलाया गया है, जो यहाँ लखनऊ के आसपास के एरिया के कैंडिडेट्स हैं और जो आसानी से पहुँच सकते हैं, उनको इस लिस्ट में बुलाया गया है। और साथ ही साथ डी आई को निर्देशित किया गया है कि कोई भी कैंडिडेट छूटना नहीं चाहिए। सभी के मोबाइल नंबर जो हैं वो आपको दिए जा रहे हैं और उन मोबाइल नंबर पर आप सूचना दे दें कि लोक भवन में जो है वो सबको इकट्ठा होना है। अभी मैं आपको लेटर भी दिखा रहा हूँ और लेटर, अ, I hope कि आपके पास भी आ चुका होगा और लेटर और लिस्ट ऑफ कैंडिडेट भी मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ। साथ ही साथ मैं ये भी बताऊँगा कि आपको ज्वाइनिंग लेटर मिलने के बाद क्या करना है और जब आप कॉलेज में पहुँचेंगे तो ज्वाइनिंग जब आप करने जाएंगे तो ज्वाइनिंग के समय आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट ले जाने पड़ेंगे और क्या-क्या प्रॉब्लम आपको आ सकती हैं। तो ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे रहा हूँ। बट सबसे पहले मैं उन लोगों को बहुत ही ज़्यादा बधाई देना चाहूँगा, बहुत ज़्यादा धन्यवाद देना चाहूँगा जिन लोगों ने लगातार प्रयास करते रहे कि भाई मुझे ज्वाइनिंग चाहिए ही चाहिए और इतनी सर्दी में भी जो है वो लखनऊ आते रहे और लखनऊ आने के साथ ही साथ यहाँ पर उन्होंने जो है प्रोटेस्ट किया और प्रोटेस्ट करके अपनी सारी बातें बहुत ही अच्छे ढंग से, बहुत ही बेहतर तरीके से जो है अधिकारियों के सामने, चाहे मंत्री जी हैं उनके सामने की रखी। इसके अलावा उन हिडन लोगों के को भी धन्यवाद देना चाहूँगा जिन्होंने घर बैठ के भी इस मुहिम में पार्टिसिपेट किया और लगातार जो है वो प्रयास करते रहे। वो किसी भी माध्यम से, चाहे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के माध्यम से करते रहें, चाहे वो फेसबुक के माध्यम, चाहे ट्विटर के माध्यम से, चाहे आरटीआई लगाया, चाहे लेटर वगैरह लेटर लिखे या और भी जो लिंक हैं जहाँ जहाँ से जो जो इन्फॉर्मेशन मिलती रही उस इन्फॉर्मेशन को भी बताते रहे, अपडेट करते रहे। तो वो सारे के सारे जो हैं वो इस मुहिम के खिलाड़ी हैं और सभी जो हैं वो धन्यवाद के पात्र हैं और सभी के एक सम्मिलित प्रयास के फलस्वरूप जो है वो ज्वाइनिंग लेटर जो है वो जल्दी आया। हालांकि इससे पहले की जो मुझे जानकारी आई थी वो ये आई थी कि 25 दिसंबर को जो है अपने पूर्व प्रधानमंत्री जी श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी का जन्मदिन है और उसी दिन जो है वो लेटर जो है वो मोस्ट प्रॉब्ली बांटे जाने हैं। लेकिन अब ये प्रयास जो है वो इतनी जल्दी हो गया कि आपको 18 तारीख को जो है लखनऊ बुलाया जा रहा है, सभी लोगों को लखनऊ बुलाया जा रहा है और वो जो है ये इसको थोड़ा सा जल्दी किया गया, वो इसी वजह से किया गया कि आप लोग लगातार इस चीज़ को आगे बढ़ाते रहे और लगातार प्रयास करते रहे, जिसकी वजह से इस डेट को मुझे जो लगता है वो थोड़ा सा टाला गया और इसको जल्दी करा लिया गया। तो चलिए हम सबसे पहले लिस्ट देख लेते हैं और लिस्ट देखने के बाद फिर मैं आपको बताता हूं कि जब आप कॉलेज में ज्वाइन करने जाएंगे तो उस समय आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं और कैसे आपको प्रिपेयर होना है। अब देखिए इस लेटर को देखते हैं। ये शिक्षा निदेशालय द्वारा जारी किया गया है और शिक्षा निदेशक माध्यमिक द्वारा जो है निर्देश दिए गए हैं जिला विद्यालय निरीक्षक को और कौन-कौन से जिलों के जिला विद्यालय निरीक्षक को दिए गए हैं। अंबेडकर नगर है, अयोध्या है, बहराइच है, बाराबंकी है, फतेहपुर है, हरदोई है, कानपुर है, लखीमपुर खीरी है, लखनऊ है, प्रतापगढ़ है, प्रयागराज है, रायबरेली है, सीतापुर है, सुल्तानपुर है और उन्नाव के। यहाँ पर आप ये भी देखेंगे कि इस लिस्ट में सभी जिलों के कैंडिडेट को नहीं बुलाया गया है, जो आसपास के कैंडिडेट हैं उन जो कि आसानी से रीचेबल हैं उनको ही बुलाया गया है और बाकी सभी को कहाँ से नियुक्ति पत्र मिलेगा इसके बारे में हम आगे भी इंफॉर्मेशन देंगे। इसमें नीचे विषय को अगर आप देखते हैं तो लिखा हुआ है कि मिशन रोजगार के अंतर्गत माननीय मुख्यमंत्री जी के कर कमलों द्वारा 18/12/2022 को प्रदेश के राजकीय माध्यमिक विद्यालयों के नवचयनित प्रवक्ता एवं सहायक अध्यापकों के ऑनलाइन पदस्थापन एवं नियुक्ति पत्र वितरण के कार्यक्रम में उपस्थित होने के संबंध में है। इसके साथ में नीचे लिखा हुआ कि 18 बारह 2022 रविवार को सुबह 10 बजे जो है माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा जो है वो नियुक्ति पत्रों का वितरण किया जाएगा और ये कार्यक्रम जो है वो निर्धारित किया गया है। और ये कार्यक्रम जो है उसके लिए 18 बारह 2022 को प्रातः 9 बजे तक प्रत्येक दशा में लोक भवन लखनऊ स्थित सभागार में सारे के सारे कैंडिडेट जो कि इस लिस्ट में हैं वो शत प्रतिशत उपस्थित होना उनको सुनिश्चित कराना है। किसको सुनिश्चित कराना है? जो आपके जिला विद्यालय निरीक्षक हैं उनको सुरक्षित सुनिश्चित कराना है। तो वो अपने अपने ज़िलों के कैंडिडेट को फ़ोन करेंगे और उनसे कहेंगे कि भाई आपको 18 बारह 2022 को पहुंचना है और इसके लिए बाकायदा जो है अभ्यर्थियों के मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी बता रहे हैं और गृह जनपद जो है वो सारा का सारा अंकित कर दिया गया है और वो लिस्ट में दिया है। अभी आप लिस्ट देखेंगे तो उसमें कैंडिडेट के मोबाइल नंबर है, रैंक है और उसका गृह जनपद दिया हुआ है, जहाँ का वो निवासी है वो दिया हुआ है, ठीक है ना। तो चलिए अब हम ये देखते हैं कि लखनऊ में जो लोक भवन है वो कहाँ पर स्थित है, पहले उसको हम समझ लेते हैं। देखिए ये बिल्डिंग अगर आप देख रहे हैं तो ये एक्चुअल में विधानसभा के सामने है। लखनऊ विधानसभा जो है उसके जस्ट सामने अगर आप देखेंगे तो ये बिल्डिंग है और ये बिल्डिंग आपको कुछ इस तरह से दिखाई देगी। ये लोक भवन बिल्डिंग है और यहाँ पर अगर आप इसको देखें तो ये विधानसभा के सामने ही है। लखनऊ में जब आप रेलवे स्टेशन पर उतरेंगे तो चारबाग से आपको आ, आप ऑटो करके भी जा सकते हैं, यहाँ पर लोकसभा लोक भवन में उतर सकते हैं। नहीं से नहीं तो डेढ़ से दो किलोमीटर की डिस्टेंस पे ये होगा, आप यहाँ पर चाहें तो पैदल भी आ सकते हैं, ठीक है। तो ये इस तरह की बिल्डिंग जो है वो आपको दिखाई दे रही है। देखिए यहाँ पर इन्होंने ये कहा है कि 18 बारह 2022 को प्रातः 9 बजे तक प्रत्येक दशा में लोक भवन लखनऊ स्थित सभागार में पहुंच जाएं और यहाँ पर वो दो फोटो पासपोर्ट साइज की, अपना आधार कार्ड या फिर कोई और पहचान पत्र है, जैसे आपका वोटर आईडी है, पैन कार्ड है, तो ये आप ला सकते हैं। इसके साथ ही साथ अभ्यर्थी शिक्षक की शालीन उपयुक्त, मतलब कि उनका कहने का मतलब ये कि जो टीचर्स जैसी ड्रेस में आते हैं उस ड्रेस में आएँ। तो जो लेडीज़ हैं वो साड़ी में आएँ और जो जेंट्स हैं वो शर्ट और पैंट पहन के आएँ। इसके अलावा जो फ़ोन है या कोई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है वो साइलेंट मोड पर रखेंगे, ठीक है। तो ये सारे के सारे इंस्ट्रक्शन इनको दिए गए हैं। ये जो है वो शिक्षा निदेशक डॉक्टर महेंद्र देव जी के द्वारा जो है वो दिया गया है, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए इन्होंने एक लिस्ट दी हुई है और लिस्ट जो है वो डिस्ट्रिक्ट वाइज लिस्ट है और इसमें जो है कैंडिडेट के नाम अगर देखेंगे तो नाम है, नाम के साथ ही साथ उनकी मेरिट भी दी गई है, उनका होम डिस्ट्रिक्ट दिया गया है, उनका सब्जेक्ट दिया है, सब्जेक्ट का कोड दिया हुआ है और शुरुआत में लेक्चर है और बाद में जो है वो एल टी ग्रेड के जो टीचर हैं उनका दिया हुआ है।
ठीक है ना। तो ये सारे के सारे नंबर दिए हुए हैं, आप देख सकते हैं। अंबेडकर नगर का सबसे पहले शुरुआत में अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर है, तो यहाँ पर जो है वो अंबेडकर नगर के जो, जो भी सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं उनका दिया हुआ है। यहाँ पे ये सारे के सारे सब्जेक्ट का है, सब्जेक्ट वाइज भी आप देख सकते हैं। हिंदी का एक साथ दिया हुआ है, इतिहास का एक साथ दिया है, अंग्रेजी का एक साथ दिया हुआ है, गणित का एक साथ दिया है। तो ये इस तरह से जो है वो सारे के सारे कैंडिडेट्स जो हैं उनका दिया हुआ है। अब इसके बाद देखिए अयोध्या का दिया हुआ है, अयोध्या के जो कैंडिडेट हैं उनका दिया हुआ है। फिर इसके बाद आप देखेंगे तो बहराइच के जो कैंडिडेट्स हैं उनका दिया हुआ है, ठीक है। इसके बाद फिर बाराबंकी है, बहराइच से काफ़ी कम कैंडिडेट लग रहे हैं। इसके बाद में बाराबंकी का दिया हुआ है। बाराबंकी के बाद अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर ये, अ, फतेहपुर का दिया हुआ है। फतेहपुर के बाद में हरदोई का दिया हुआ है। हरदोई के बाद अगर आप देखें तो कानपुर का दिया हुआ है। कानपुर के बाद अगर देखें तो लखीमपुर खीरी का दिया हुआ है। लखीमपुर खीरी के बाद आप देखेंगे लखनऊ का दिया हुआ है। इसके बाद प्रतापगढ़ का दिया हुआ है। प्रतापगढ़ के बाद अगर आप देखें तो प्रयागराज का दिया हुआ है, प्रयागराज के कैंडिडेट्स का दिया हुआ है। प्रयागराज के कैंडिडेट्स के बाद में रायबरेली का दिया हुआ है कि रायबरेली के जो भी कैंडिडेट्स हैं उन सब का दिया हुआ है। उसके बाद में सीतापुर के कैंडिडेट्स का दिया हुआ है। उसके बाद सुल्तानपुर के कैंडिडेट्स का दिया हुआ है। उसके बाद आप देखेंगे तो उन्नाव के कैंडिडेट्स का दिया हुआ है। इस तरह से आप देखेंगे तो टोटल 421 कैंडिडेट्स को बुलाया है इन्होंने, प्रवक्ता को बुलाया हुआ है। और इसके बाद अब आप देखेंगे तो ये जो है वो एल टी ग्रेड के टीचर्स को बुलाया गया है। अंबेडकर नगर है, बाराबंकी है, फतेहपुर है, कानपुर है, लखीमपुर खीरी है, लखनऊ है, प्रयागराज है। इसके अलावा रायबरेली है, सीतापुर है, सुल्तानपुर है।
उन्नाव है, यहाँ पर 32 कैंडिडेट्स को बुलाया गया है। तो इस तरह जो है, इस तरह से सारे के सारे कैंडिडेट्स को बुलाया गया है। तो भाई बहुत बहुत बधाई हो सभी कैंडिडेट्स को। अब मैं आपको बाकी बताता हूँ कि जिनका लिस्ट में नाम नहीं है उनको कैसे जो है ज्वाइनिंग लेटर मिलेगा और किस तरह से वो ज्वाइनिंग लेटर देख सकते हैं, और जब ज्वाइनिंग लेटर लेके आप कॉलेज जाएंगे तो आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी।
तो अब जिन लोगों का नाम लिस्ट में नहीं है उनको किस तरह से ज्वाइनिंग लेटर मिलेगा?
तो देखिए, ज्वाइनिंग लेटर जो है वो आपको ऑनलाइन मोड में मिलेगा। वैसे भी मैं, मैं आपको बता दूं कि जितने भी कैंडिडेट्स हैं उनको सीएम सर के द्वारा जो है वो ज्वाइनिंग लेटर मिलेगा, ठीक है ना। उनको, उनका भी लेटर जो होगा वो ऑनलाइन मोड पर रहेगा, इसलिए रहेगा क्योंकि जब इसका वेरिफिकेशन होगा तो एक्चुअल में ऑनलाइन मोड से ही इसका वेरिफिकेशन होगा, ठीक है ना। ये बात आपको समझ में आ रही होगी कि ऑनलाइन से, ऑनलाइन ही मोड से जो होगा वो वेरीफाई इसको किया जाएगा कि भाई इनका ज्वाइनिंग लेटर जो होगा वो ऑनलाइन पड़ा हुआ है और उसको वेरीफाई कर लिया जाएगा। अब आपको जब ज्वाइनिंग के लिए जब आप जाएंगे वहाँ विद्यालय में जाएंगे तो फिर आपको डॉक्यूमेंट क्या-क्या ज़रूरत ज़रूरी होंगे वो मैं डॉक्यूमेंट बता रहा हूँ। तो देखिए, जो लोग जो हैं ऑलरेडी गवर्नमेंट जॉब में हैं वो उन लोगों को जो है वो एक तो रिलीविंग लेटर चाहिए होगा, उनको एक तो जो है वो रिलीविंग लेटर चाहिए होगा, उनको एक तो रिलीविंग लेटर चाहिए होगा, ठीक है ना। दूसरा जो है वो एनओसी, उसी में ही एनओसी वो लिखा लेंगे। और तीसरा जो है वो अगर वो लियन को, अगर वो धारणाधिकार, अगर वो धारणाधिकार के पात्र हैं, ठीक है ना। धारणाधिकार पे मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, आप उसको देख लेंगे। यहाँ पर जो सर्विस रूल है उसमें ये दिया हुआ है, काफ़ी पहले बनाया था, आप इसको देख लेंगे तो आपको फ़ायदा हो जाएगा। तो वहाँ पे क्या धारणाधिकार जो है वो आपको लेना होगा, जिसमें आप ये कहेंगे कि भाई एक साल तक जो है मुझे, मुझे इस विद्यालय में वापस आने के लिए जो है परमिशन दी जाए कि अगर मैं चाहूँ तो मैं इस विद्यालय में वापस आ सकता हूँ जिस विद्यालय में अभी मैं कार्यरत हूँ। तो वो विद्यालय जो है वो, वो आपके लेटर पर ही लिख के दे देगा, रिलीविंग लेटर पर ही लिख के दे देगा कि इनको एक साल के लिए धारणा अधिकार जो है वो दिया जाता है या लियन दिया जाता है, ठीक है। तो ये एक धारणा अधिकार आप ले लेंगे। अब इसके साथ ही साथ आपको डॉक्यूमेंट्स अपने क्या-क्या ले जाने होंगे, तो देखिए एक तो आपको ओरिजिनल जो है वो मार्कशीट ले जानी होगी, ओरिजिनल जो है जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको ले जाने होंगे। इसके साथ ही उनका एक सेट ले जाना होगा, एक सेट फ़ोटोकॉपी जो होगी वो आप ले जाएंगे वहाँ पर, ठीक है ना। इसके साथ ही साथ जो होगा आ, आपका पुलिस वेरिफिकेशन जो होगा, आपका जो पुलिस वेरिफिकेशन होगा वो जो होगा ज्वाइनिंग के बाद कराया जाएगा, ठीक है ना। उसमें उसके लिए टेंशन नहीं लेना है, आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी और उसके बाद वो पुलिस वेरिफिकेशन कराते रहेंगे। तो पुलिस वेरिफिकेशन जो होगा वो ज्वाइनिंग के बाद होगा। अब और डॉक्यूमेंट क्या चाहिए, तो देखिए अगर आप मैरिड हैं अगर आप मैरिड हैं तो फिर आप एक, एक जो होगा वो एक सर्टिफिकेट देंगे या एक एफिडेविट जिसको कहना चाहिए, वो ये देंगे कि आपकी एक से ज़्यादा जो है पत्नी नहीं है या आपकी एक से ज़्यादा पति नहीं है, ठीक है ना। तो एक ये एफिडेविट जो होगा ये लगता है। इसके साथ ही साथ जो होगा एक जो होगा वो आपको आ, क्या नाम सीएमओ ऑफिस से जो होगा, सीएमओ ऑफिस से जो होगा वो फिटनेस सर्टिफिकेट जो है ये भी ले जाना ज़रूरी होगा। फिटनेस सर्टिफिकेट ले जाना होगा और साथ ही साथ एक जो है फ़ोटोकॉपी उसकी करा लीजिएगा और उसको सर्टिफाई करा लीजिएगा वहीं से ही, वहीं पे तुरंत फ़ोटोकॉपी करा के उसकी और वहीं पे जाके डॉक्टर से सर्टिफाइड करा लीजिएगा या वहीं ऑफिस से करा लीजिएगा, जिससे कि वो आपके पास पक्का हो जाए। तो एक तो उसकी ओरिजिनल कॉपी जो लगेगी और एक उसकी सर्टिफाइड कॉपी लगेगी। तो फिटनेस सर्टिफिकेट जो होगा ये चाहिए होता है। अब ये जो जब हम लोगों को लेटर मिल जाए तो उसके बाद ही जो है वो उसके बाद भी आप बना सकते हैं, और अगर आप इससे पहले चाहें तो आप पहले भी बना सकते हैं, उसको निगलेक्ट नहीं किया जा सकता है, क्योंकि ऑलरेडी ये लेटर जो लेटर अभी आपको दिया गया है जिसमें 18 तारीख को जो है आपको ज्वाइनिंग लेटर देने की बात की गई है, इस लेटर के बिहाफ पर आप सीएमओ ऑफिस जाकर कह सकते हैं कि भाई मैं ये लिस्ट है और लिस्ट में मेरा नाम है, और मान लीजिए कि जिन कैंडिडेट्स का नाम नहीं भी है तो उनके पास पुरानी लिस्ट है, उस लिस्ट में उनका नाम है, तो वो ये लेटर और वो लिस्ट जाके दिखा सकते हैं, अपना नाम दिखा सकते हैं और उसके बेस पर वो फिटनेस सर्टिफिकेट जो है वो सीएमओ ऑफिस से बनवा सकते हैं। इसके अलावा जो है वो करेक्टर सर्टिफिकेट की बात आती है। एक आचरण प्रमाण पत्र आता है, आचरण प्रमाण पत्र कहते हैं इसको या फिर करेक्टर सर्टिफिकेट कहते हैं। तो आचरण प्रमाण पत्र या करेक्टर सर्टिफिकेट जो होगा ये जो होता है, अगर कोई जॉब में है तो वो स्कूल से, उसके विद्यालय से बन जाता है, ठीक है। अगर मान लीजिए विद्यालय नहीं बनाता है, विद्यालय तो खैर बना के देगा ही देगा, लेकिन मान लीजिए कि अगर ये क्लास टू, क्लास टू ऑफिसर का मांग लेते हैं, तो क्लास टू ऑफिसर का अगर मांगते हैं करेक्टर सर्टिफिकेट तो फिर वो दो सर्टिफिकेट मांगे जाते हैं। तो क्लास टू ऑफिसर के करेक्टर सर्टिफिकेट जो है वो आप यहाँ से बनवा सकते हैं। इसके लिए GIC के प्रिंसिपल जो होते हैं ये भी एलिजिबल होते हैं। तो अगर आपके आसपास कोई GIC है तो वहाँ के प्रिंसिपल अगर आपके लिंक में अगर आते हैं तो आप उनसे भी ये बनवा सकते हैं। इसके अलावा डॉक्टर जो हैं वो भी बना सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको एक लिस्ट दिखा रहा हूँ, ये सारे के सारे क्लास टू के गजटेड ऑफिसर हैं, इनसे आप बनवा सकते हैं। देखिए यहाँ पे क्लास टू के गजटेड ऑफिसर में अगर आप देखेंगे तो junior doctors in the government hospital, इसके अलावा सेक्शन ऑफिसर्स हैं, इसके अलावा सर्कल इंस्पेक्टर है, तहसीलदार हैं, इसके अलावा ड्रग इंस्पेक्टर हैं, इसके अलावा head master in the government high school, जो मैंने आपको बताया आपके गवर्नमेंट हाई स्कूल में हेड मास्टर हैं, प्रधानाध्यापक हैं, या फिर इंटर कॉलेज जो होगा उसमें प्रधानाचार्य होंगे वो हैं। इसके अलावा असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर हैं, इसके अलावा बीडीओ है, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर हैं, ये हैं। इसके अलावा इनकम टैक्स या रेवेन्यू ऑफिसर हैं, इसके अलावा चीफ फार्मासिस्ट हैं, इसके अलावा superintendent of excise and customs हैं, इसके अलावा जो है officers in state civil services हैं। इसके अलावा जेसीओ इन आर्म फोर्सेस, तो ये सारे के सारे जो हैं वो क्लास टू के ऑफिसर हैं। इनमें से जो भी अवेलेबिलिटी आपके लिए ज़्यादा सही हो उनसे आप जो है वो करेक्टर सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं। और दो लोग ऐसे होने चाहिए जो कि आपकी जान पहचान के हों लेकिन आपके रिलेशन में ना हों, ठीक है ना। दो लोगों से आपको बनवाना है, वो आपके रिलेशन में नहीं होने चाहिए लेकिन आपकी जान पहचान के होने चाहिए जो कि आपका करेक्टर को, आपके करेक्टर को सर्टिफाइड करते हैं, ठीक है ना। तो ये आपको इतने डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो चाहिए होंगे। इसके अलावा आपका, आपसे एक फॉर्म भी भरवा जा सकता है जिसमें कि आपकी चल अचल संपत्ति का विवरण जो है वो दिया जाता है। अब ये तो डॉक्यूमेंट जो नियुक्ति पत्र मिलेगा उसमें जो जो पॉइंट लिखे होंगे, जिस हिसाब से लिखा होगा उसी हिसाब से डॉक्यूमेंट्स जो होंगे वो अरेंज करने हैं और उनको आप जो है उसी हिसाब से बनवा लीजिएगा, ठीक है ना। ये होता भी है और नहीं भी होता है, ये कोई बहुत कंफर्म नहीं है। अब देखिए एक बात ये आती है कि सपोज आप जो है जिस दिन आपको डॉक्यूमेंट मिला, जिस दिन आपको ज्वाइनिंग लेटर मिला और उसके अगले दिन आपने सारे डॉक्यूमेंट अरेंज कर लिए और फिर आप ज्वाइनिंग ज्वाइनिंग के लिए पहुँचे। अब मान लीजिए कि जहाँ पर आप ज्वाइनिंग के लिए पहुँचे वहाँ पे प्रधानाचार्य हैं ही नहीं, प्रधानाचार्य जो हैं वो छुट्टी पर गए हुए हैं, तो फिर आपकी ज्वाइनिंग कैसे होगी? तो देखिए प्रधानाचार्य अगर नहीं है तो वो किसी को चार्ज देकर गए होंगे, तो जो भी उस समय इंचार्ज होगा, जो भी उस समय जो होगा वो इंचार्ज होगा, वो, वो जो होंगे वो आपको ज्वाइन कराएंगे। अब उसमें ये भी हो सकता है कि ये भी, ये, ये भी बात दिमाग में आती है कि सर कहीं पे ऐसा तो नहीं कि जो, जो बाबूजी हैं वो जो है वो हैं कि नहीं हैं, तो कहीं ऐसा तो नहीं कि डॉक्यूमेंट चेक ना हो या डॉक्यूमेंट चेक हो ना करें और उसकी वजह से जो है ज्वाइनिंग कह दें कि भाई आज नहीं कल आइए, कल तो देखिए ऐसा वो कभी भी नहीं कहेंगे, क्योंकि जिस दिन भी आप पहुंचेंगे उस दिन उनको ज्वाइनिंग कराना ही होगा। और ज्वाइनिंग अगर वो नहीं कराते हैं तो फिर आप जो है वहाँ पर एक सेल्फी जो है ले सकते हैं, वहीं पर कि विद्यालय के, विद्यालय के गेट पर ही ले सकते हैं, ऑफिस से ले सकते हैं या उस बंदे के साथ ही ले सकते हैं कि भाई आप इस दिन, और सेल्फी में चूँकि टाइम और डेट सब आ जाता है तो आप वहाँ पर ले सकते हैं कि भाई आप इस दिन उपस्थित हुए थे और आपको ज्वाइन नहीं कराया गया। कोई ठोस कारण अगर उनके पास नहीं है तो वो वो ऐसा नहीं करेंगे। हाँ, ये भले ही वो कह सकते हैं कि भाई ये, ये डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं है, ये डॉक्यूमेंट कम है, तो उसकी वजह से वो ज्वाइनिंग में आपको भले ही देर कर दें। अब देर में कैसे करते हैं, देखिए जो जॉब वाले हैं उनके लिए एनओसी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है कि उनकी एनओसी जो है उनके पास होना बहुत ज़रूरी है ज्वाइनिंग के टाइम पर। साथ ही साथ वो हेल्थ जो फिटनेस सर्टिफिकेट होता है इसके लिए भी कहते हैं। और भाई जो, जो जिनके पास जॉब नहीं है उनको एनओसी का कोई मतलब ही नहीं है, उनके लिए फिटनेस सर्टिफिकेट जो होगा होता है, ठीक है ना। तो, तो ninety nine percent, nine point nine percent जो होगा उनको ज्वाइन कराना ही पड़ेगा। पॉइंट वन परसेंट के चांस होते हैं कि कोई ऐसा उन्होंने मामला फंसा दिया कि भाई आपकी ज्वाइनिंग नहीं करा सकते हैं, तो वो एक पॉइंट पॉइंट वन परसेंट ही उसको माना जाता है। हालांकि जिस तरह के दिशा निर्देश हैं उस तरह के दिशा निर्देशों में प्रधानाचार्य को जो है वो ज्वाइन कराना ही पड़ेगा, जहाँ तक 99.9%। वरना आप जो है एक फ़ोटो लेके बाद में क्लेम भी कर सकते हो कि भाई इस तरह आप पहुँचे थे सारे डॉक्यूमेंट के साथ में और उन्होंने ज्वाइनिंग नहीं कराई, ठीक है ना। तो ये भी आप काम यहाँ पर कर सकते हैं। हालांकि ऐसा कोई नहीं करेगा, सब के सब जो होंगे वो ज्वाइन कराएंगे ही कराएंगे, ठीक है ना। तो बढ़िया से आप जो है बिल्कुल मेंटली प्रिपेयर हो जाइए और अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह की को एक फ़ाइल में अरेंज कर लीजिए और जैसे आपको स, मिलता है ज्वाइनिंग लेटर, उस ज्वाइनिंग लेटर के हिसाब से जो भी जो भी सर्टिफिकेट चाहिए होंगे उनको तुरंत जल्द से जल्द अरेंज करके और जाके जल्द से जल्द ज्वाइनिंग कर लीजिए, ठीक है ना। मेरे हिसाब से मैंने जो भी आपके क्वेरीज थे वो सारे के सारे आंसर दे दिए हैं और फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी माइंड में आती है तो प्लीज़ आप नीचे कमेंट करिए। और मेरी तरफ से आप लोगों को बहुत बहुत बधाई और सभी को बहुत बहुत बधाई। और भाई जिन लोगों ने इसके लिए प्रयास किया है उन लोगों को भी बहुत बहुत बधाई। आप लोगों का प्रयास जो है वो रंग लाया और बहुत ही जल्दी सफल हुआ, ठीक है। चलिए बस इस वीडियो में आज इतना ही। Okay, thank you.